ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 12 जनवरी 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा, आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, अपने को आत्मा समझ, आत्मा भाई से बात करो, ऐसी दृष्टि पक्की करो जो भूत प्रवेश नहीं करेंगे। जब कोई में भूत देखो तो उससे किनारा कर लो। बाबा कहते हैं, जब देह देखते हैं तो जैसे विकारों की प्रवेशता होती है, विकार उछल खाते हैं, लेकिन दृष्टि ऐसे पक्की करो कि ये दो आंखें खुली होते भी बस आत्मा भाई ही नजर आए। जब ऐसी दृष्टि पक्की करें तो अपने अंदर विकारों की उत्तेजना नहीं होगी। और दूसरा बाबा कहते, मानो किसी के अंदर भूत की प्रवेशता है तो मुझे क्या करना है, किनारा कर लेना है उनसे। प्रश्न है, बाप का बनने के बाद भी आस्तिक और नास्तिक बच्चे हैं, वो कैसे? क्योंकि देखो, बाबा का बनना माना बाबा के द्वारा बाप और रचना का आदि मध्य अंत का परिचय तो पा लिया, लेकिन बाबा कहते परिचय पाने के बाद भी कहेंगे ये आस्तिक है, ये नास्तिक है। परिचय तो सबने पा लिया, लेकिन जानना, मानना और चलना है ना, जान तो लिया पर उस अनुसार चलते हैं, उस आधार से बाबा कहते हैं आस्तिक और नास्तिक यहाँ भी बन जाते। तो बाबा कहते आस्तिक वो हैं जो ईश्वरीय कायदों का पालन करते, देही अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करते, और नास्तिक वो हैं जो ईश्वरीय कायदों के खिलाफ भूतों के वश हो आपस में लड़ते झगड़ते हैं। तो बाप को पहचान लिया, लेकिन भाई भाई आपस में लड़े झगड़े तो क्या कहेंगे, पहचान तो पक्की नहीं हुई ना। बाप को पहचाना तो आपस में तो भाई भाई का मीठा व्यवहार होना चाहिए, लेकिन लड़ते झगड़ते तो मालूम पड़ता है कि इनमें तो अभी भी देह अभिमान है, तो ऐसे को नास्तिक कहेंगे।
दूसरा बाबा कहते आस्तिक बच्चे देह सहित देह के सब संबंधों से बुद्धि योग तोड़ अपने को भाई भाई समझते हैं। जैसे जो पुराने देह के नाते थे वो जैसे पिछले जन्म की बात हो जाती और अभी एक ही संबंध है आपस में, भाई भाई का संबंध। नास्तिक देह अभिमान में रहते है ना, मामा चाचा काका मात पिता, है ना, भाई बंधु के भान में रहते हैं। ओम शांति। पहले पहले बाप बच्चों को समझाते हैं कि हे बच्चे, बुद्धि में सदा ये याद रखो कि शिव बाबा हमारा सुप्रीम बाप भी है, सुप्रीम शिक्षक भी है, सुप्रीम सतगुरु भी है। अब परिचय तो मिल गया कि बाबा हमारा बाप, टीचर, सतगुरु, लेकिन याद रहता है। बाबा कहते मुख्य बात है हमेशा याद रखने की कि बाबा मेरा परम पिता, परम शिक्षक, परम सतगुरु है। ये पहले पहले बुद्धि में ज़रूर आना चाहिए कि पहले तो सारे मुख्य संबंध मेरे एक बाप से हैं, बुद्धि में आना चाहिए। बुद्धि में कौन सी बात आती जिसको खूब घोटते है ना, खूब जब बाबा की याद में रहे तो यही बात बुद्धि में बैठे। हर एक अपने को जान सकते हैं कि हमारी बुद्धि में आया है व नहीं। जो बात बुद्धि में आ जाती उसको वो संकल्पों में, भावना में नेचुरली आती रहती, उसके लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो हर एक चेक करे हमारी बुद्धि में आ गया है कि लौकिक पिता, लौकिक टीचर, लौकिक गुरु से बुद्धि निकल गई और एक पारलौकिक बाप, टीचर, सतगुरु बुद्धि में आ गया है। यही बाप है, यही सत टीचर है, यही सतगुरु है। अगर बुद्धि में याद आता है तो आस्तिक है, तब कहेंगे हाँ आस्तिक है, इन्होंने पहचान लिया। नहीं आता है तो नास्तिक है, भले ज्ञान सुना है पर अगर बुद्धि में आता नहीं तो कहेंगे नास्तिक है। स्टूडेंट की बुद्धि में फट से आना चाहिए कि टीचर आया है, है ना। तो हमेशा अपनी बुद्धि में रहता है मैं स्टूडेंट हूँ और ये परम शिक्षक है, टीचर है बाबा। और किसी को टीचर तो नहीं समझते, एक से सुनना सीख लिया है। घर में रहते तो वो भूल जाता है। घर में क्या होता, अगर पूरा पक्की अवस्था नहीं तो देह अभिमान में आ जाते हैं। उस रुहाब से बहुत कोई मुश्किल समझते हैं कि हमारा सुप्रीम बाबा आया हुआ है, है ना, ऑलमाइटी बाप जिसका साथ बैठा हो, उसके अंदर जो रुहाब होगा वो कम में नज़र आता है।
वो टीचर भी है और वापस ले जाने वाला सतगुरु भी है। याद आने से खुशी का पारा चढ़ेगा। सारी बात है याद की, है ना। वैसे भी किसी के पास करोड़ों की संपत्ति हो, भूल जाए तो कुछ भी नहीं ना। तो सारी बात है याद। इसीलिए बाबा कहते स्मृति से समर्थी। विस्मृति हो गई तो सब कुछ है पर कुछ भी नहीं। नहीं नहीं तो अपने ही दुख दर्द दुनिया की छी बातों में भिन्न भिन्न ख्यालात में बैठे रहते है ना। बुद्धि अगर पुरानी दुनिया के दुख दर्द, पुरानी बीती बातों, गंदी दुनिया के विस्तार में रहती, उन्हीं ख्यालात में रहते तो फिर आत्मा का अनुभव कैसा होगा। और अगर आत्मा की बुद्धि में परम पिता, परम शिक्षक, सतगुरु की याद है तो कैसी अवस्था होगी। दोनों में कितना रात दिन का अंतर है। दूसरी बात, बहुत करके बच्चों से पूछते हैं कि विनाश में बाकी कितना समय है ना। कहीं कहीं आप लोगों के हिसाब से विनाश कितने दिनों में होगा, तो क्या कहना, बोलो। ये पूछने की ये पूछने की बात नहीं है। पहले तो ये हमको किसने समझाया है उनको जानो, है ना। क्योंकि बात का वज़न उतना ही होता है जितना बात करने वाले का वज़न होता है। तो आपको विनाश की बात जाननी है, लेकिन वो विनाश की बात हमें सुनाई किसने, पहले उसको तो जानो। उस पर निश्चय होगा तब तो बात आती है कि उसने क्या कहा है। उस पर ही निश्चय नहीं तो आप क्यों जानना चाहते हैं कि हमें विनाश के बारे में क्या कहा। तो बाबा कहते पहले बाप का परिचय दो। आदत पड़ी हुई होगी तो समझाएंगे, नहीं तो भूल जाएंगे, है ना। क्योंकि प्रैक्टिस, जिस चीज़ की प्रैक्टिस होती है, अगर आदत होगी समझाने की, इतना नशा खुशी होगी तो उस समय टचिंग भी होगी कि इनको ऐसे कहें, नहीं होगी तो फिर ये बातें भूल जाएंगी। जैसे जो डॉक्टर प्रैक्टिस में नहीं रहता उसको टाइम पे दवाई नहीं सूझेगी। बाप कितना कहते हैं अपने को आत्मा समझो, दूसरे को आत्मा की दृष्टि से देखो, परंतु वो दृष्टि नहीं ठहरती, है ना। अब कोई आया जिज्ञासु है, उसको आत्मा देख सके, भाई के रूप में देख सके, पिता का परिचय देने का ओना हो, वो दृष्टि ठहरे, उसके लिए भी बहुत अभ्यास करना पड़ेगा। रुपए से एक आना भी मुश्किल बैठता है, है ना। रुपए क्या, सोलह आना, और उसमें से एक आना भी बैठना मुश्किल होता है।
जैसे बुद्धि में ठहरता ही नहीं है। ये कोई बाप श्राप नहीं देते, ये तो बाबा सच बताते हैं कि बच्चे ऐसे ही हैं कि बच्चे, बच्चों की बुद्धि में ठहरता ही नहीं, कई ऐसे हैं। ये तो बाप समझाते हैं कि ज्ञान बहुत ऊंचा है। बाबा तो हमें सावधान करते हैं कि ऐसे कोई ना सोचना कि बिना मेहनत के दृष्टि भाई भाई की पक्की हो जाएगी या बुद्धि जो है वो एक्यूरेट काम करने लगेगी, उसके लिए मेहनत चाहिए। बाबा सावधानी देते हैं कि अटेंशन प्लीज़, पुरुषार्थ पर, याद की यात्रा पर अटेंशन देना पड़ेगा। तो बाबा कहते हैं ये तो बाप समझाते हैं कि ज्ञान बहुत ऊंचा है, राजाई स्थापन होती है। नेचुरल है कि इस ज्ञान से राजाई में जाते हैं, वो भी देवी देवताओं की दुनिया में राजा बनेंगे, तो ये बातें कोई सहज तो नहीं है। रंक से लेकर राव बनते हैं, राव थोड़े बनते हैं, बाकी रंक नंबरवार होते हैं। बाकी तो राजा भी सतयुग में भी तो राजा तो गिनती के ही होंगे, बाकी तो सब रंक ही होंगे। लास्ट नंबर वाले की बुद्धि में कभी कोई बात बैठ ना सके। बाबा कहते बात वो पुरुषार्थ होगा नहीं, बात बैठेगी नहीं अगर उतनी तकदीर ऊंची नहीं है। तो पहले जब किसको भी समझाते हो तो शिव बाबा का जो बत्तीस गुणों वाला चित्र बनाया है उस पर समझाना चाहिए। पहले तो ये निश्चय बैठे कि परमपिता परमात्मा परमधाम निवासी है, वही पतित पावन है, वो हेवनली गॉड फादर है, है ना। ऐसा भी <coughs> बाबा के कर्तव्य पर भी निश्चय बैठे। बत्तीस गुणों में जो सारा एक एक वर्णन है कि शिव बाबा ब्रह्मा विष्णु शंकर के रचयिता हैं, ब्रह्मा द्वारा सतयुगी सृष्टि की स्थापना कराते हैं, विष्णु द्वारा पालना कराते हैं, मुक्ति जीवन मुक्ति दाता है, ज्ञान सागर है, सत्य ज्ञान बाबा ही सुनाते हैं। तो ये सारी बातों पर निश्चय बैठे तब तो आगे की बात, क्योंकि बताने वाले पर पहले निश्चय चाहिए। उसमें भी लिखा हुआ है सुप्रीम फादर सुप्रीम टीचर सतगुरु है, इस पर भी निश्चय चाहिए, क्योंकि बाप जो शिक्षा देते हैं, फिर कहें शास्त्रों में ऐसे लिखा है, उस व्यक्ति ने तो ऐसा कहा, साइंस ने तो ऐसा कहा, तो इसका मतलब ये नहीं समझा है कि यही सुप्रीम टीचर है, यही सतगुरु है, यही परम पिता है। पहले जब ये निश्चय होगा कि समझाने वाला सुप्रीम फादर है, ऊंचे ते ऊंची अथॉरिटी है, सतयुग का वर्षा देने वाला है, है ना। देखो हद का फादर होता है, मालूम होता है कि हमारा सारा लेना देना इन्हीं से है, तो उनकी उल्टी बात भी मान लेते हैं। तो जब समझ आ जाए कि सारा लेना देना इसी सुप्रीम फादर से है, तो फिर उनकी बात का उतना महत्व रखे ना।
तो फिर संशय नहीं लाएंगे। बाप बिगर ये स्थापना कोई कर ना सके। तुम जब समझाते हो कि ये स्थापना हो रही है तो उन्हों की बुद्धि में ये ज़रूर आना चाहिए कि इन्हों को समझाने वाला कोई है, है ना। जब हम समझाते हैं कि ये कोई छोटा हद का कार्य नहीं है, ये तो सतयुगी स्थापना का कार्य चल रहा है, तो उनकी बुद्धि में वो ऑलमाइटी आना चाहिए। ऐसे नहीं कि वो समझे कि यहाँ तो बहनें समझा रही हैं, ये तो ऑर्गेनाइजेशन है, नहीं। बाबा कहते हैं उनकी बुद्धि में आना चाहिए ये तो कोई ईश्वरीय कार्य है, बड़ा कार्य है। कोई मनुष्य मात्र तो ऐसे कह ना सके कि ये राज्य स्थापन हो रहा है। कोई कह देगा दुनिया में कि ये देवी देवता धर्म और राज्य स्थापन हो रहा है? तो पहले पहले बाप का निश्चय पक्का कराना है। हमको परमात्मा बाप पढ़ाते हैं, ये कोई मनुष्य मत नहीं है, ये ईश्वरीय मत है, है ना। पढ़ाने वाला, और ये कौन सी मत है? ईश्वरीय मत। ईश्वर की मत हम आपको सुनाते हैं, जिसको सारी दुनिया कहती है ना गॉड is truth, उसकी मत हम सुनाते हैं। तो नेचुरल है, जब गॉड ट्रूथ कहलाता है तो वो जो कहता है उस पर हम कोई क्वेश्चन नहीं उठा सकते। नई दुनिया तो ज़रूर बाप द्वारा ही स्थापन होगी, पुरानी दुनिया का विनाश ये भी बाप का ही काम है, है ना। हमेशा सुना था स्थापना पालना विनाश बाबा कराते, लेकिन ये नहीं मालूम था कि स्थापना किसकी, नई दुनिया की, विनाश किसका, पुरानी दुनिया का। तो ये बातें बुद्धि में पहले बैठे कि ये संगम युग है और श्री शिव बाबा श्रीमत देकर, और ये जो श्रीमत है आत्मा के विषय में जो डायरेक्शन बाबा देते हैं वो ईश्वरीय डायरेक्शन है, जिनके द्वारा नई दुनिया, सत्यों की दुनिया स्थापन होती है। ये निश्चय जब तक नहीं होगा तो पूछते ही रहेंगे कि कैसे होता है, है ना। इसीलिए पहले तो बताने वाले पर निश्चय चाहिए। इसलिए पहले पहले तो श्रीमत की बात बुद्धि में बिठानी पड़े, तब आगे समझ सके। नहीं तो मनुष्य मत समझ लेते, समझते ये भी एक फिलॉसफी है, मनुष्य ने बनाई है। हर एक मनुष्य की मत अलग है, इसको अंडरलाइन करना, हर एक मनुष्य की मत अलग है, एक की मत ना मिले दूसरे से। आज ऐसा समय है हर एक मनुष्य की मत अलग है, क्योंकि तिरसठ जन्मों से वैरायटी रावण मत में रहते रहते मनुष्य की मत जो है वो बिल्कुल अलग हो गई है।
मनुष्यों की मत एक हो न सके, चाहे एक पिता की संतान हो, चाहे एक भाई भाई हो लौकिक में भी, लेकिन मत मिल ना सके। इस समय तुमको मत देने वाला एक ही है। अब बाबा कहते हैं अब हम सारे बच्चे एक की मत सुनते हैं, एक की मत पर चलते हैं। इसीलिए सतयुग को क्या कहते हैं, एक मत की सृष्टि। तो ये बहुत बड़ी बात है। आज तो हर एक की मत अलग-अलग है। उनकी श्रीमत पर कायदे से चलना वो भी बड़ा मुश्किल है। बाबा कहते हैं फिर इतनी सारी मनुष्य मत जो बुद्धि में बैठी हुई है, हर मत को श्रीमत के साथ मैच करके चेक करके चेंज करना है ना, ये भी बड़ा है ना मेहनत का काम है। बाप कहते हैं देही अभिमानी बनो, ऐसा समझो कि हम भाई भाई से बात करते हैं तो फिर लड़ना झगड़ना कभी हो ना सके। देह अभिमान में आया समझो नास्तिक है ना, देह अभिमान में आया तो ऐसे नहीं कहेंगे कि ये आस्तिक है, क्योंकि बाप को पहचाना तो भाई भाई की दृष्टि होनी चाहिए ना। देही अभिमानी नहीं है तो वो नास्तिक है, देही अभिमानी बने तो समझो आस्तिक है। देह अभिमान बहुत नुकसान कारक है, जरा भी लड़ते झगड़ते हैं तो समझो नास्तिक है। बाप को जानते ही नहीं। अगर बाप को जान, बाप को जानने का प्रूफ क्या है? एक पिता के संतान हैं हम, तो आपस में भाई भाई की वृत्ति हो जानी चाहिए ना। क्रोध का भूत है तो नास्तिक ठहरा। बाप के बच्चों, बाप के बच्चों में भूत कहाँ से आया? तो बाबा कहते बाप को पहचान लिया तो बाप तो प्रकाश है ना, प्रकाश के सामने अंधकार तो ठहर ना सके। वो आस्तिक नहीं ठहरा। बल कितना भी कहे हमारा बाप में प्यार है, परंतु ईश्वरीय कायदे के खिलाफ बात करते तो उन्हें रावण संप्रदाय का समझना चाहिए। अगर संकल्प, बोल और कर्म ईश्वरीय कायदे प्रमाण नहीं है, है ना, भले कोई भी जैसे मानो कोई पढ़ाते भी हैं, लेकिन कर्म में देखो कि वही भाई भाई के प्रति निंदा के का कर्म और एक दूसरे को नीचे गिराने के कर्म करते हैं, तो समझना चाहिए कि ये तो आस्तिक नहीं है, ये तो रावण संप्रदाय है। तो कर्मों से चेक करना चाहिए, है ना। सिर्फ ज्ञान सुन लिया, सफ़ेद कपड़े पहनते हैं तो ब्राह्मण हो गए, ऐसा नहीं। देह अभिमान में है, कोई में भूत देखो व दृष्टि खराब देखो तो झट हट जाना चाहिए। तो बाबा कहते मानो आपने देखा क्रोध है, भूत है, तो क्यों है, क्यों है, क्या है, क्या है, नहीं करना है। वहाँ आपको क्या करना है, झट हट जाना है, क्योंकि मालूम है कि ये परवश आत्मा है, रावण संप्रदाय है, तो रावण संप्रदाय के साथ उलझना नहीं है हमें।
भूत के आगे खड़ा रहने से भूत की प्रवेशता हो जाएगी, दूसरे का विकार अपने विकार को ट्रिगर करेगा, इसीलिए वहाँ से हट जाना है। भूत भूत में लड़ पड़ते हैं, भूत आए तो पूरा नास्तिक है। देवताएं तो सर्वगुण संपन्न होते हैं, वो गुण नहीं है तो नास्तिक है, है ना। जो भी ईश्वरीय कायदे, ईश्वरीय गुण जो बाबा हमें सिखाते हैं, ब्राह्मण जीवन में जो धारणाएं सिखाते हैं वो नहीं है। अगर काम क्रोध अभी तक उत्तेजित होता है, मुख से ऐसे बोल निकलते हैं, कर्म होते हैं, है ना, नीचा गिराने के, निंदा करने के, अपशब्द कहने के, तो फिर नास्तिक है। नास्तिक वर्षा थोड़ी लेंगे, ज़रा भी खामी नहीं होनी चाहिए। बाबा कहते हैं एक भी खामी हमारा भविष्य पद जो है वो छीन लेगी, नहीं तो बहुत सज़ा खाकर फिर प्रजा में जाना पड़ेगा। भूत से दूर रहना चाहिए। भूत का सामना किया तो भूत आ जाएगा, भूत का सामना नहीं करते, है ना, समझ लेना। किसी में भूत देखा आप किनारा कर लो, भूत से कभी सामना नहीं किया जाता है, है ना, क्योंकि भूत तो बहुत अनप्रेडिक्टेबल होता है ना, क्या कर दे क्या कह दे, हमें क्यों सामना करना है। उनसे जास्ती बात भी नहीं करनी चाहिए। बाप कहते ये है भूतों की दुनिया, भूत जब तक निकले नहीं है तो सजाएं भी खानी पड़ेंगी, पद भी पा नहीं सकेंगे। बाबा कहते अपने अंदर के भूतों को निकालने का पुरुषार्थ करना है और दूसरों के भूत दिखाई दे तो किनारा करना है। और बाबा कहते हैं अगर भूत अपने नहीं निकले हैं, भूतों का सामना करेंगे तो भी अपने भूत बाहर आ जाएंगे। तो भूत अगर अपने निकले नहीं हैं तो सजाएं भी खाएंगे और ऊंच पद भी नहीं पा सकेंगे। लड़ाई तो एक ही है, कोई राव बन जाते हैं, कोई रंक बन जाते हैं। राव की दुनिया थी, अभी रंकों की दुनिया है, सब में भूत है। भूत निकालने का पूरा पुरुषार्थ करना चाहिए। किसके भूत? अपने भूत। बाबा मुरली में बहुत समझाते हैं, किस्म किस्म के स्वभाव होते हैं, बात मत पूछो, है ना। दुनिया में हर एक का स्वभाव, संस्कार, मतें अलग अलग है। हमें किसी के चक्कर में नहीं पड़ना है, कोई क्या क्यों नहीं पूछना है, अपना किनारा करके चलना है। जैसे ही किसी के साथ टक्कर होने लगे अपना किनारा करो, माना बुद्धि से किनारा करो, और प्लस अपने पुरुषार्थ में लगो कि अपने भूत कैसे निकालने।
तो प्रदर्शनी आदि में पहले पहले बाप का परिचय देना है। बाप कितना लवली है, वो हमको ऐसा देवता बनाते हैं, क्योंकि बाप को जान जाए, निश्चय बैठ जाए तो ईश्वरीय शिक्षाओं पर चलने का निश्चय भी हो और होना भी हो। गायन भी है मनुष्य से देवता की करत न लागी वार। देखो हर धर्म में गायन है, मनुष्य से देवता बनाते हैं, नर से नारायण बनाते हैं। तो उनको समझाना है कि संगम युग पर वही बाबा आए हुए हैं जिनके लिए तुम गाते थे ना, मनुष्य से देवता के करत न लागी वार। देवताएं थे सतयुग में तो ज़रूर उनसे पहले कलयुग था। ये सृष्टि चक्र का ज्ञान भी तुम बच्चों की बुद्धि में अब है। वहाँ ये ज्ञान इन देवताओं में नहीं रहेगा। अभी हमें मालूम है कि देवताओं से पहले तो कलयुग था, फिर बाबा ने आकर कलयुगी से सतयुगी बनाया। अब तुम नॉलेजफुल बनते हो, फिर पद मिल गया तो नॉलेज की दरकार नहीं। ये है बेहद का बाप जिससे 21 पीढ़ी तुमको स्वर्ग का वर्षा मिलता है, है ना। इसी बाबा से सब कुछ मिलता है, 21 जन्मों की प्रॉपर्टी मिलती है। तो ऐसे बाप को कितना याद करना चाहिए। बाबा सदैव समझाते हैं कि हमेशा समझो कि शिव बाबा हमको समझा रहे हैं। बाबा कहते हैं भले साकार इंस्ट्रूमेंट ब्रह्मा बाबा के द्वारा समझाते हैं, लेकिन बुद्धि में रखना है कि शिव बाबा ही समझा रहे हैं। शिव बाबा इस रथ द्वारा हमको पढ़ा रहे हैं। वो हमारा बाप, टीचर, गुरु है। ये है बेहद की पढ़ाई। तुम समझते हो पहले हम तुच्छ बुद्धि थे, इस कॉलेज का कोई को ज़रा भी पता नहीं है, इसीलिए समझाने के समय अच्छी तरह से घोट घोट कर समझाओ, क्योंकि कोई भी नई बात होती है ना तो नई बात को बहुत घोटना पड़ता है, तब जाके बुद्धि में बैठते हैं। श्री कृष्ण की तो बात ही नहीं है, बाप ने समझाया है श्री कृष्ण का कोई चरित्र है ही नहीं, है ना। जैसे पतित पावन या दुख से सुख में ले जाने वाले या गीता सुनाने वाले, ऐसे कोई चरित्र, ऐसे कोई कर्तव्य श्री कृष्ण नहीं करते। ये सारे चरित्र, ये सारे गायन योग्य जो चरित्र हैं, पूजन योग्य चरित्र हैं, ये तो एक परमात्मा निराकार शिव बाबा के हैं। सिवाय शिव बाबा के ब्रह्मा विष्णु शंकर के भी चरित्र हो ना सके, क्योंकि ब्रह्मा बाबा भी जो भी करते हैं वो शिव बाबा उनके द्वारा करवाते हैं।
चरित्र है ही एक का जो मनुष्य से देवता बनाते। चरित्र माना जो गायन योग्य, पूजन योग्य कर्तव्य है, वो एक शिव बाबा के हैं। विश्व को हेवन बनाते हैं। तुम उस बाप की श्रीमत पर चलते हो, बाप के मददगार हो। बाबा कहते और ऐसे बाप के सिर्फ तुम बच्चे मददगार हो, तो बाप के नेक्स्ट तुम ही हो, है ना। एक बाप की ही महिमा है और उस महिमा योग्य परम पिता परमात्मा के तुम मददगार हो, खिदमतगार हो। बाप नहीं होता तो तुम कुछ भी कर नहीं सकते। तुम अभी वर्थ not a penny से वर्थ पाउंड बन रहे हो। क्या थे, है ना, अपनी जीवन भी नहीं संभालते थे और कहाँ आप विश्व कल्याण कर रहे हैं। अब नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार तुम सब जान गए हो। जो पहल तो पहले पहले है बाप का परिचय। सतयुग में देवताओं की बेहद की बादशाही है। बेहद की बादशाही माना सिर्फ प्रजा पर राज्य नहीं है, प्रकृति पर, हर चीज़ पर, धरती आसमान सब कुछ हमारा है, सब पर राज्य है। प्रकृति के पांच तत्वों पर, स्व पर, सब पर राज्य है। आज कोई बादशाह भी होता है तो उसका अपने पर राज्य नहीं है, दूसरे पर है, प्रकृति पर तो बिल्कुल नहीं है, है ना। लेकिन सतयुग में बेहद की बादशाही है, वो भी एक जन्म की नहीं, इक्कीस जन्मों की। उनके राज्य में और कोई था ही नहीं। अभी तो कलयुग है, कितने ढेर धर्म है। ये एक ही आदि सनातन देवी देवता धर्म कब स्थापन हुआ, ये कोई की बुद्धि में नहीं है, है ना। इतने धर्म है, सबके धर्म स्थापक का, धर्म स्थापना की तिथि तारीख सब मालूम है, कब आए, कब स्थापन किया। लेकिन देवी देवता धर्म का धर्म स्थापक कौन, कब स्थापन हुआ, कब देवता धर्म था, ये मालूम नहीं। भल देवताओं के चित्र हैं, लेकिन ये धर्म कब था, किसने स्थापन किया, कुछ नहीं मालूम। तो तुम बच्चों की भी बुद्धि में नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार है। भल सुनते हैं पर बुद्धि में आए उसमें नंबरवार है। तो पहले बाप की महिमा पर अच्छी तरह से समझाना चाहिए। हम जानते हैं ज़रूर बाप से हमको पहचान मिली है, क्योंकि बाप को ठीक से पहचान जाए तो बाप तो हमें हमारा सृष्टि का सारा परिचय देते हैं, तो वो बातें भी बुद्धि में आ जाएंगी। बाप कहते सर्व का सद्गति दाता भी मैं हूँ, सर्व का सद्गति दाता, ऐसे नहीं कि बस कुछ बच्चों का जो ब्राह्मण बनते नहीं, सारी विश्व की जितनी आत्माएं हैं ना, सबको घर ले जाकर फिर जब आत्माएं पाठ में आएंगी, चाहे अंत में भी आए, तो थोड़ा सुख तो ज़रूर देखेंगी। तो दुख से सुख में ले जाने वाला बाबा ही है।
कल्प कल्प मैं तुम बच्चों को राय देता हूँ कि अपने को आत्मा समझो और मुझे याद करो तो आत्मा पतित से पावन बन जाएगी। आत्म अभिमानी भव, बाबा कहते अब अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो। दूसरे को भी आत्मा समझने से तुम्हारी क्रिमिनल आई नहीं होगी, है ना? क्योंकि क्रिमिनल आई तब होती है जब देह को और देह के संबंध को देखते हैं। अगर आत्मा और भाई भाई के संबंध को देखें तो न काम की न क्रोध की कोई क्रिमिनल आई नहीं होगी। आत्मा ही शरीर द्वारा कर्म करती है। हम आत्मा है, ये आत्मा है, ये पक्का करना है। तुम जानते हो पहले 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 क्या पक्का करना, मैं आत्मा हूँ। जब मैं आत्मा हूँ और मैं ईश्वरीय संतान हूँ तो फिर दूसरे को भी आत्मा देखना इजी हो जाता। तुम जानते हो पहले पहले हम सौ परसेंट पावन थे, फिर पतित बने। आत्मा ही बुलाती है कि बाबा आओ, क्योंकि आत्मा को स्मृति है कि बाबा ही मुझे कल्प कल्प पावन बनाते हैं। आत्मा का अभिमान पक्का रहना चाहिए, है ना। जैसे कल भी बाबा ने कहा कि ज्ञान तो आत्मा सुनती है, आत्मा सुनाती, धारण भी आत्मा करती है, भले लौकिक भी हो लेकिन आत्म अभिमानी नहीं रहते। ऐसे ही हर चीज़ में, है ना, आत्मा आत्मा शरीर के द्वारा कर्म करती हूँ, मैं परमात्म संतान यहाँ पाठ बजा रही हूँ, ऐसे करके आत्मा का क्या का भान पक्का करना है। तो और, और संबंध सब भूल जाने चाहिए, है ना। फिर देह को देखने से जो संबंध याद आते हैं वो भी भूल जाने चाहिए। हम आत्मा स्वीट होम में रहने वाली हैं, तो आत्मा समझने से बाप नहीं घर भी याद आएगा। यहाँ पाठ बजाने आए हैं, ये भी तुम बच्चे ही समझते हो। तुम्हारे में भी नंबरवार है जिनको याद रहती है। समझते तो हम बच्चे हैं। सोचो इस पूरी दुनिया में ये समझने वाले भी हम बच्चे हैं, और फिर बुद्धि में बैठे और याद रहे ऐसे बच्चों में भी बहुत कम है। भगवान पढ़ाते हैं तो कितनी खुशी रहनी चाहिए, याद रहे तो उतनी खुशी रहे ना। भगवान हमारा बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। तुम कहेंगे हम उनके सिवाय और कोई को याद नहीं करते। बाप कहते देह सहित देह के सभी संबंध तोड़ माँ मेकम याद करो। तुम सब ब्रदर्स हो, कोई मानते हैं कोई नहीं मानते हैं तो फिर समझो नास्तिक है, है ना। भले ही सुन लिया पर मानते नहीं कि हम तो ब्रदर्स हैं। अभी भी दृष्टि जो है वो धर्म की दृष्टि, देश की दृष्टि, जाति कुल की दृष्टि या स्त्री पुरुष की दृष्टि रहती है, तो फिर समझो ये तो नास्तिक है।
हम शिव बाबा के बच्चे हैं तो पावन होने चाहिए। बाप को बुलाते ही हैं, बाबा आकर हमको पावन विश्व का मालिक बनाओ। तो हम हम पतित पावन के बच्चे हैं तो हमें तो पावन होना चाहिए ना। राजा का बच्चा गरीब थोड़ी हो सकता। तो पवित्रता के सागर की संतान में इतना तो लक्षण दिखना चाहिए कि पावन हो। सतयुग में तो पावन होने की बात ही नहीं है, है ना। यहाँ है पतित और पावन की बात, वहाँ तो सभी पावन है। पहले तो ये समझो कि ये शिव बाबा है, इनसे नई दुनिया स्थापन होती है। बाबा कहते हैं ना, <clears throat> बाबा को पूरे बत्तीस गुणों के साथ बुद्धि में रखना पड़े कि ये बाबा है, ये कर्तव्य करने वाला है। अगर पूछे कि विनाश कब होगा तो बोलो पहले अल्फ को समझो, है ना। पहले ए से शुरू करेंगे ना, अल्फ और बे अरबिक का ए और बी है, है ना। जैसे भारत में पहले आएंगे तो अ आ सीखेंगे ना, तो बाबा कहते हैं ऐसे पहले तो अ अल्फ और बे सीखो ना, पहले अल्फ सीखो फिर बे सीखो, तब विनाश की बात आएगी। अल्फ को नहीं समझा तो पीछे की बात बुद्धि में कैसे आएगी। हम सत्य बाप के बच्चे सत्य बोलते हैं, हम कोई मनुष्य के बच्चे नहीं हैं, हम शिव बाबा के बच्चे। ये हमारा नया जन्म है ना। भगवानुवाच, भगवान उनको कहा जाता है जो सभी ब्रदर्स का बाप है। मनुष्य अपने को भगवान कहला ना सके, क्योंकि भगवान तो परम पिता परम शिक्षक है और मनुष्य तो बच्चा है ना। भगवान तो निराकार है, वो बाप टीचर सतगुरु है। कोई मनुष्य बाप टीचर सतगुरु हो ना सके, है ना। मनुष्य तो बच्चा है, स्टूडेंट है, ये तो निराकार की महिमा है। परम पिता, उसका कोई बाप नहीं, उसका कोई शिक्षक नहीं। हम तो सीख कर पढ़ने वाले हैं। वो ज्ञान का सागर है, वो सीख कर नहीं पढ़ाता। कोई भी मनुष्य किसकी सदगति कर नहीं सकते, भगवान वो हो न सके। बाबा है पतित पावन और पतित बनाता है रावण। बाकी ये सब है भक्ति के गुरु, है ना। मुख्य है पतित बनाने वाला रावण और पावन बनाने वाला बाबा। बाकी तो सब रस्म रिवाज कर्म कांड भक्ति सिखाने वाले गुरु हैं। ये भी तुम समझते हो जो यहाँ आते हैं वो आस्तिक तो बनते हैं, बेहद के बाप पास आकर निश्चय करते हैं कि ये हमारा बाप टीचर गुरु है।
जब कंप्लीट दैवी गुण आ जाएंगे तो फिर लड़ाई भी लगेगी। अब पहले तो बाप पर निश्चय हो, फिर बाप की मत पर चले, कर्मातीत बने, दैवी गुण से संपन्न बने, तब तो फिर फाइनल रिजल्ट आएगी, है ना। तो शुरू तो अल्फ से करें, फिर बे ते, है ना, सारी बातें आए, उसके बाद जाकर पुरुषार्थ कर कंप्लीट बने तब फाइनल हो। समय अनुसार तुम खुद समझेंगे कि अब कर्मातीत अवस्था को पहुंच रहे हैं। कोई दूसरा नहीं बताएगा, अपने आप मालूम पड़ेगा कि पहले जो बात थी अब नहीं है, अब कर्मातीत अवस्था को पहुंच रहे हैं। अभी कर्मातीत अवस्था हुई कहाँ है, अभी बहुत काम है, बहुतों को पैगाम देना है, है ना। कर्मातीत अवस्था हो गई फिर तो बस शरीर छूटेगा और उड़ेंगे। बाबा कहते हैं लेकिन अभी तो बहुत काम पड़ा है, अभी तो उड़ने का समय नहीं आया है। बाप से वर्षा लेने का तो सबको हक है ना। तो हर प-, सोचो भाई भाई की वृत्ति हो तो कितना ओना हो। देखो मनुष्य का हृदय विदीर्ण होता है ना, अपने पास धन हो, भाई गरीब हो तो सोचेंगे ना उसका कुछ कल्याण करे। तो बाबा कहते हैं कि अभी तो हमारे इतने आत्मा भाई हक से वंचित हैं, तो उनको अभी हक दिलाना है ना, बाप और वर्षे का अधिकार। अब तो लड़ाई जोर से होगी, फिर ये हॉस्पिटल डॉक्टर आदि कुछ नहीं रहेंगे। बाप बच्चों को सम्मुख समझा रहे हैं कि तुम आत्माएं चौरासी जन्म शरीर धारण कर अपना पाठ बजाती हो। आत्मा देखो चौरासी चोले एक के बाद एक लेती छोड़ती है, पाठ बजाती है। किसी के सत्तर अस्सी जन्म भी होंगे, है ना, जो यहाँ बैठे उनमें से भी। अभी जाना तो सबको है, विनाश होना ही है। अपवित्र आत्मा जा ना सके। बाबा कहते तुम चाहो ना चाहो, मैं तो आया हूँ सबको ले जाने, कालों का काल महाकाल। बाकी शिक्षा पे चलेंगे तो बिना सज़ा खाए जाएंगे। पावन होने लिए बाप को ज़रूर याद करना है, मेहनत है। इक्कीस जन्मों के लिए स्वर्गवासी बनना है, कोई कम बात है क्या? मनुष्य तो कह देते हैं फलाना स्वर्गवासी हुआ, अरे स्वर्ग है कहाँ, कुछ भी समझते नहीं। तुम बच्चों को बड़ी खुशी रहनी चाहिए कि भगवान हमको पढ़ाते हैं, विश्व का मालिक बनाते हैं। खुशी एक होती है स्थायी, दूसरी होती है अल्पकाल की। पढ़ेंगे पढ़ाएंगे नहीं तो खुशी क्या होगी, है ना। बाबा तो हमें बहुत खुशी की बातें बताते हैं, लेकिन उनको भी स्मृति में रखें तो खुशी हो। पढ़ने पढ़ाने के कर्म करें तो खुशी हो, श्रेष्ठ कर्मों से ही होगी खुशी।
आसुरी गुणों को भगाना है। बाप कितना समझाते हैं, कर्म भोग कितना है। जब तक कर्म भोग है तो ये निशानी है, अभी तक कर्मातीत अवस्था हुई नहीं है। ब्रह्मा बाबा की भी जीवन कहानी में देखा कि अंत में ब्रह्मा बाबा की खांसी भी छूट गई। हाँ, कर्म भोग सारे समाप्त हुए, क्योंकि थोड़ा भी कर्म भोग रहा है तो समझते हैं अभी कर्मातीत नहीं बने, अभी मेहनत करनी है। कोई भी माया के तूफान ना आए, है ना। माया के तूफान तो आएंगे, लेकिन इतनी ऊंची अवस्था हो कि तूफान आए और चला जाए, हमारे लिए विघ्न ना बने। बच्चों को ये निश्चय है कि बाप ने हमको अनेक बार मनुष्य से देवता बनाया है, है ना, क्योंकि चक्र पर निश्चय है, बाप पर निश्चय है, तो बाप के ज्ञान पर निश्चय है, तो निश्चय से जानते हैं हम अनेक बार मनुष्य से देवता बने बाप के द्वारा। ये बुद्धि में आए तो भी अहो सौभाग्य, है ना। ये भी कितनी खुशी की बात है कि हम हर कल्प देवता बनते हैं। बाप आए हैं, हमें देवता बनना है, बुद्धि में आ जाए तो अहो सौभाग्य। ये बेहद का बड़ा स्कूल है, वो होता है हद का छोटा स्कूल। बाप को तो बहुत तरस पड़ता है, कैसे समझाऊं, कोई से तो अब तक भी भूत निकले नहीं है, है ना। ऐसे भी है, बच्चों में भी ऐसे हैं जो अभी भी काम क्रोध के भूतों में हिरे हुए हैं, दिल पर चढ़ने बदले गिर पड़ते हैं। कई बच्चियां तो तैयार हो रही हैं अनेकों का कल्याण करने के लिए। देखो भाई कौन-कौन बच्चियां तैयार हो रही हैं। बाबा आज किसको देख के कह रहे हैं कि अनेकों के कल्याण के लिए बच्चियां तैयार हो रही हैं, तो जो भी हो रहे हैं मुबारक हो, है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिक्की लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, कोई भी बात ईश्वरीय कायदे के खिलाफ नहीं करनी है। किसी में भी अगर भूत की प्रवेशता है या दृष्टि खराब है तो उसके सामने से हट जाना है, उनसे जास्ती बात नहीं करनी है। स्थायी खुशी में रहने के लिए पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है। आसुरी गुणों को निकाल दैवी गुण धारण कर आस्तिक बनना है। वरदान है निश्चय और नशे के आधार पर हर परिस्थिति पर विजय प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप भव। बाबा कहते परिस्थितियां अनेक आएंगी, विकराल भी आएंगी, और उन परिस्थितियों को पार करने का आधार क्या है? निश्चय और नशा।
है ना। नशा होता है ना तो बड़ी बड़ी बातें भी छोटी लगने लगती हैं। तो ईश्वरीय ज्ञान पर निश्चय, सत्य पर निश्चय और नशा, इसके आधार से हर परिस्थिति को पार कर सिद्धि स्वरूप भव। योग द्वारा आप ऐसी सिद्धि प्राप्त करो जो अप्राप्ति भी प्राप्ति का अनुभव कराए। ऐसा लगे ही ना ये नहीं है, है ना, है भी नहीं तो भी अंदर की भरपूरता से बाहर की कमी नजर ना आए। निश्चय और नशा हर परिस्थिति में विजयी बना देता है। आगे चलकर ऐसे पेपर भी आएंगे जो सूखी रोटी भी खानी पड़ेगी, लेकिन निश्चय, नशा और योग से सिद्धि की, योग के सिद्धि की शक्ति सूखी रोटी को भी नरम बना देगी, परेशान नहीं करेगी। जो अपनी शान में स्थित है उनको कोई बात परेशान नहीं करती। जो सर्व प्राप्ति स्वरूप में है उनको बाहर की कोई अप्राप्ति अनुभव नहीं होती। आप सिद्धि स्वरूप की शान में रहो तो कोई भी परेशान नहीं कर सकता। कोई भी साधन है तो आराम से यूज करो, लेकिन समय पर धोखा ना दे। समय पर धोखा कौन देता है? जिस पर हम डिपेंडेंट हो जाते हैं। तो कोई साधन हमें आदी ना बनाए, है ना। ऐसा ना हो कि नहीं है तो फिर धोखा मिल जाए। ये चेक करते रहो। स्लोगन है, निमित्त बन यथार्थ पाठ बजाओ तो सर्व के सहयोग की मदद मिलती रहेगी। ईश्वरीय कार्य को सर्व के सहयोग का वरदान है, क्योंकि ईश्वरीय कार्य से सर्व का कल्याण होता है, तो ईश्वरीय कार्य को सर्व के सहयोग का वरदान है। जब हम कोई भी कार्य करते समझते हैं कि कार्य ईश्वरीय है, मैं तो सिर्फ निमित्त हूँ, और यथार्थ पाठ माना श्रीमत के प्रमाण उस कार्य को करते हैं, तो फिर उस कार्य को, क्योंकि वो ईश्वरीय कार्य बन गया, तो उसको वरदान प्राप्त होता है कि सर्व उसमें सहयोगी अवश्य बनेंगे। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करने की पॉइंट आज की। किसी भी कार्य में नवीनता की इन्वेंशन के लिए एकाग्रता की आवश्यकता होती है, है ना। एकाग्रता से नई नई चीज़ों की इन्वेंशन होती है, चाहे लौकिक दुनिया की इन्वेंशन हो, रिसर्चर, साइंटिस्ट नई नई खोज कैसे करते, एकाग्रता की शक्ति से। चाहे आध्यात्मिक इन्वेंशन हो, ईश्वरीय गुणों का, ज्ञान का, शक्तियों का अनुभवी बनना है, ये इन्वेंशन भी कैसे होगी? एकाग्रता से। एकाग्रता अर्थात एक ही संकल्प में टिक जाना।
एक ही लगन में मगन हो जाना, अपनी शांत स्वरूप स्थिति में स्थित हो जाना, इससे बुद्धि का भटकना सहज ही छूट जाएगा। और जब बुद्धि और मन एकाग्र होंगे तो उस एकाग्रता की शक्ति से बहुत नई नई अनुभूतियाँ, प्राप्तियाँ होने लगेंगी। देह और देह की दुनिया सहज भूल जाएगी और डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव होने लगेगा। अच्छा, ओम शांति।